नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नीलकमल सिहाग और आप देख रहे हैं स्टेट न्यूज बुलेटिन। पहले रुक करते हैं हेडलाइंस की ओर। अर्थव्यवस्था पर बोले राहुल गांधी, जो महीनों से कह रहा था वो अब आरबीआई ने भी मान लिया। राजस्थान में बीजेपी ने कांग्रेस को घेरने की बनाई रणनीति, करेगी धरना प्रदर्शन। राधाष्टमी का पर्व आज, मंदिरों में हुआ पंचामृत अभिषेक। अब खबरें विस्तार से। अर्थव्यवस्था को लेकर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक बार फिर केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को नसीहत दी है। राहुल गांधी ने कहा कि जिस खतरे से मैं कई महीनों से आगाह कर रहा था, उसे अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भी मान लिया है। राहुल गांधी ने यह बात एक ट्वीट के जरिए कही है। बुधवार सुबह राहुल ने अपने इस ट्वीट के साथ एक अखबार की खबर भी शेयर की है। इस खबर में आरबीआई रिपोर्ट के बारे में लिखा गया है। आरबीआई रिपोर्ट में बताया गया है कि देश में खपत को गंभीर झटका लगा है, गरीब को ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। ऐसे में अर्थव्यवस्था के पटरी पर लौटने के में काफ़ी वक्त लगेगा। इसके अलावा राहुल गांधी ने जो खबर शेयर की है उसमें यह भी लिखा गया है कि सरकार के कॉरपोरेट टैक्स रेट में जो कटौती की है उससे निवेश को बढ़ावा नहीं मिला है, बल्कि कंपनियों ने कर्ज घटाने और कैश बैलेंस करने में इसका इस्तेमाल किया है। आरबीआई की इस रिपोर्ट का हवाला देते हुए राहुल गांधी ने सरकार को एक बार फिर सुझाव दिए हैं। राहुल ने अपने ट्वीट में लिखा है कि सरकार को अब ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत है, कर्ज देने की ज़रूरत नहीं है। गरीब को पैसा दीजिए, उद्योगपतियों का टैक्स मत माफ़ कीजिए, खपत से अर्थव्यवस्था को फिर से चालू कराइए। यह सुझाव देते हुए राहुल गांधी ने केंद्र सरकार को आईना दिखाने की भी कोशिश की। राहुल ने कहा कि मीडिया के जरिए भटकाने से गरीबों की मदद नहीं होगी और न ही आर्थिक आपदा गायब होगी। गौरतलब है कि कोरोना वायरस महामारी के चलते लंबे समय तक देश में लॉकडाउन रहा है। इससे अर्थव्यवस्था को भारी नुकसान पहुंचा है। सरकार ने इकोनॉमी बूस्ट करने के मकसद से एक बड़ा बजट जारी किया है और कारोबारियों को कर्ज दिया जा रहा है। राहुल गांधी ने लगातार यह कहते रहे हैं कि सरकार सिर्फ टैक्स माफ करती है, कर्ज देती है, जबकि जरूरत यह है कि खपत बढ़ाई जाए। जब तक गरीब के हाथ में पैसा नहीं होगा, अर्थव्यवस्था की चेन नहीं चल सकती।
उत्तर प्रदेश में पीलीभीत के क्षेत्र में बाघ की दहशत तो बनी हुई थी और आज भी बनी हुई है। वहीं आज पीलीभीत के अमरिया तहसील क्षेत्र में पड़ने वाले गांव कटमटी में रहने वाले किसान इंद्रजीत सिंह के घर में लगे हुए सीसीटीवी कैमरे में चहलकदमी करते हुए तेंदुआ कैमरे में कैद हो गया। आपको बताते चले कि अमरिया थाना क्षेत्र के इस आबादी वाले इलाके में जंगली जानवरों का आतंक काफी रहा है। वहीं तेंदुए की इस चहलकदमी काफी दिनों से देखी जा रही है, जिसके चलते गांव के लोगों की आंखों में डर और दिल में दहशत बनी हुई है। यह तेंदुआ पास के जंगल से निकलकर आबादी वाले इलाके में रहने लगा है और घूमता हुआ पास के उत्तराखंड जंगल में वापस चला जाता है। एक महीने से वन विभाग के कर्मचारी अधिकारी इस तेंदुए को पकड़ने में लगे हुए हैं, मगर वह नाकाम साबित हो रहे हैं। गांव के लोगों में तेंदुए के की चहलकदमी के चलते दहशत बनी हुई है। जयपुर में विधानसभा सत्र के स्थगित होते ही भाजपा ने प्रदेश में कांग्रेस को घेरने की रणनीति तैयार कर ली है। अब भाजपा कांग्रेस सरकार के खिलाफ पूरे देश में धरना प्रदर्शन और ज्ञापन देने का काम करेगी। इसके लिए भाजपा ने पूरा प्लान तैयार कर लिया है। भाजपा मुख्य प्रवक्ता एवं विधायक रामलाल शर्मा ने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा, विधानसभा सत्र के दौरान जनता के मुद्दों पर कोई चर्चा नहीं की गई। अब जनहित के मुद्दों को भाजपा जनता के बीच लेकर जाएगी और सरकार की नाकामियों को उजागर किया जाएगा। तीन चरणों में बीजेपी धरना प्रदर्शन और ज्ञापन देने का काम करेगी। इसको लेकर 28 अगस्त को प्रदेश के सभी जीएसएस व बिजली निगम के कार्यालयों पर बिजली के बिलों की समस्या, वीसीआर भरने के मसलों को लेकर धरना प्रदर्शन किया जाएगा। इसके अलावा बिजली विभाग के अधिकारियों को ज्ञापन दिया जाएगा। वहीं 31 अगस्त को स्थानीय समस्याओं व कांग्रेस सरकार द्वारा बंद की गई लोक जन कल्याणकारी योजनाओं को फिर से शुरू करने सहित कई मांगों को लेकर उपखंड अधिकारी को ज्ञापन दिया जाएगा। इस धरने प्रदर्शन में स्थानीय विधायक सहित भाजपा के कार्यकर्ता भी शामिल होंगे। इसके बाद 2 सितंबर को भी जिला मुख्यालय पर जिला कलेक्टर को विभिन्न समस्याओं को लेकर सांसद, जिलाध्यक्ष व पूर्व विधायक ज्ञापन सौंपेंगे। अब खबर कुचामन सिटी से। मूक पशुओं की इंसान रोज अपने स्वाद के लिए हिंसा करके उनकी बलि करता है, जिसको रोकना तो बहुत दूर की बात है। इन सभी को हम चाहते हुए भी किसी भी तरह से विरोध नहीं कर पाते। हम बात करते हैं नावा विधानसभा के मारोट ग्राम पंचायत की। मारोट जैन समाज के पूर्वजों को इसका विरोध करने का एक उपाय समझ में आया और यह क्या है कि इन बेकसूर जीवों को हम लोग अपने संरक्षण में पालें।
पूरे भारतवर्ष में सैकड़ों की तादाद में इनके सुरक्षित जीवन यापन के लिए कबूतर खाना, बकरशाला, गौशाला, मुर्गी पालन सहित कई संस्थाएं हैं जिन पर जैन समाज को गर्व है। ऐसी एक संस्था भारत में एकमात्र और राजस्थान के नागौर जिले के नावा तहसील मारोठ कस्बे में संचालित है, जो बकरों की बलि रोकने के लिए बकरशाला की स्थापना की। यह संस्था सन 1922 से संचालित है। वर्तमान में इस संस्था में 350 बकरे अपना जीवन यापन कर रहे हैं। यह संस्था जैन समाज के भामाशाहों के सहयोग से संचालित है। इस संस्था का नाम जीव दया पालक समिति है। इस संस्था का वर्तमान खर्चा पाँच हजार रुपये प्रतिदिन है। छोटे समाज होने के बावजूद संस्था संचालन में कोई समस्या नहीं आने दे रहे हैं। इस संस्था में अपनी इच्छा अनुसार दान देकर संस्था का सहयोग भी कर सकते हैं। इनकम टैक्स में 80 जी के अंतर्गत छूट भी दी है। संस्था के सोशल मीडिया प्रभारी पंकज जैन ने बताया कि मारोठ में स्थित भैरू जी महाराज का प्रसिद्ध मंदिर है, जिसमें मनोकामना पूर्ण होने पर भक्तों द्वारा पूर्व में बकरों की बलि लगाई जाती थी, जिसको लेकर जैन समाज के पूर्वजों ने सन 1922 में बकरों को बचाने के लिए बकरशाला बनवाई, जहां बकरों का संरक्षण कर जीवन यापन करते हैं। जीवों को बचाने वाली संस्था के कार्य को देखकर मंदिर पुजारी द्वारा भी भैरू जी के मंदिर में आने वाले बकरों की इस संस्था में भेज दिया जाता है, ताकि बकरों का जीवन बच सके। साथ ही घरों में बकरी पालने वालों के यहाँ बकरे के जन्म पर बकरे को बचाने वाले बकरे को बकरशाला में भेज देते हैं। संस्था का उद्देश्य है कि भगवान महावीर का संदेश जियो और जीने दो पर आधारित होकर इस संस्था का निर्माण किया गया, ताकि निस्वार्थ भावना से जीवों पर दया की जा सके। इस संस्था को पूरे विश्व के जैन समाज के भामाशाह व दानवीरों द्वारा संचालित किया जा रहा है, जिनके सहयोग से ही जैन समाज मारोठ द्वारा इस संस्था को संभाला जा रहा है। समुचित व्यवस्था में इस संस्था को सुचारू व नियमित चलाने के लिए संस्था की कमेटी बनाई हुई है। संस्था में चार गवाले व चराने वाले व सफाई करने वाले लगाए हुए हैं। संस्था में व्यवस्थापक लगाया हुआ है ताकि संस्था की सही तरीके से देखरेख हो सके। अब खबर जोधपुर जिले से। भारतीय किसान संघ के बैनर तले मंगलवार को जोधपुर में प्रस्तावित किसानों के महापड़ाव में शामिल होने जा रहे तिवरी तहसील के किसानों को पुलिस प्रशासन ने तिवरी में ही रोक दिया। सभी किसान संघ के प्रदेश उपाध्यक्ष मानकलाल परिहार के नेतृत्व में जोधपुर के लिए रवाना हुए थे। तिवरी पहुंचते ही इन किसानों को पुलिस चौकी के आगे रोक लिया गया। किसानों को रोकने के बाद किसान वहीं पर धरना देकर बैठ गए। किसानों ने नारेबाजी कर विरोध प्रदर्शन किया। आपको बता दें कि जिले भर के किसान अपनी मांगों को लेकर जिले में तहसील मुख्यालयों पर धरना देके बैठे हैं।
मांगे नहीं माने जाने पर किसानों ने मंगलवार को जोधपुर डिस्कॉम कार्यालय के आगे धरना देने का ऐलान किया था। किसानों के ऐलान को देखते हुए प्रशासन ने भी पहले से ही तैयारियां कर रखी थी। अब खबर जालोर जिले से। मोदरान कस्बे में गणेश चतुर्थी गणेशोत्सव के उपलक्ष्य में गणपति युवा मंडल के तत्वावधान में एक शाम गणपति बप्पा के नाम विशाल भव्य जागरण का आयोजन हुआ, जिसमें राजस्थान के सुप्रसिद्ध भजन गायक दीपक राजगुरु एंड पार्टी, जुगल किशोर पिंटियो व वर्षा रावल द्वारा शाम की महाआरती व गणपति वंदना के साथ लाख लाख दिवलेरी आरती, महीने रे जानो धनी शांतिनाथ महाराज धाम, खेता राम जी रो मुकुंद घोड़ो, महारी आशापुरा माँ इत्यादि लोकप्रिय भजनों पर देर शाम तक श्रद्धालुओं ने आनंद लिया। इस दौरान पूरा गांव भक्ति में जयकारों से गुंजायमान हो उठा। कार्यक्रम की व्यवस्था में गणपति युवा मंडल के युवाओं सहित कई कार्यकर्ता उपस्थित रहे। आज बुधवार को बप्पा की विदाई समारोह को लेकर सुबह 10 बजे से शिववाड़ी गजानंद गणेश महोत्सव की ओर से विशाल रथ यात्रा गाजे बाजे व प्रसादी वितरण के साथ बप्पा का विसर्जन गांव के आम चौहटे से निकलकर हनुमान मंदिर, मेन बस स्टैंड, हनुमान जी मंदिर, रेलवे स्टेशन, बासड़ा धनजी चौराहा होकर आशापुरी माता जी के दर्शन करते हुए गांव देवालय तालाब में बापा की प्रतिमा का विसर्जन किया जाएगा। अब खबर जोधपुर जिले से। अखिल भारतीय ब्राह्मण महासंघ राजस्थान प्रदेश अध्यक्ष व राष्ट्रीय परशुराम सेना राजस्थान प्रदेश महासचिव महेंद्र सिंह राजपुरोहित घेवड़ा देचू का माला और साफा पहनाकर किया गया स्वागत। महेंद्र सिंह राजपुरोहित घेवड़ा देचू के राजस्थान प्रदेश अध्यक्ष, प्रदेश राष्ट्रीय परशुराम सेना महासचिव बनने पर प्रथम बार अपने गृह क्षेत्र जोधपुर भगवान नगर बदवासिया जयदीप फूड प्रोडक्ट आने पर दिनेश सिंह राजपुरोहित सरवड़ी राजपुरोहित, ईश्वर सिंह राजपुरोहित बावड़ी, पेहब सिंह राजपुरोहित परालिया, सतीश विश्नोई कोसाना, किशोर सिंह नारवा, जसवंत सिंह और भी गणमान्य लोगों ने माला और साफा पहनाकर किया स्वागत। साथ ही प्रदेश अध्यक्ष और महासचिव महेंद्र सिंह राजपुरोहित घेवड़ा देचू ने संबोधित करते हुए कहा कि अब भी समय है, ब्राह्मण समाज के लोग एकजुट होकर हक की लड़ाई लड़े। ब्राह्मण समाज में 36 कौम का मार्गदर्शन करती आई है। अभी सभी को एकता और मजबूती के साथ एक छत के नीचे लाने का प्रयास अखिल भारतीय ब्राह्मण महासंघ और राष्ट्रीय परशुराम सेना की तरफ से किया जा रहा है। आपसी प्रेम भाव के साथ एकता और परोपकार के साथ आगे विस्तार करना है। समाज के युवाओं ने संस्कारवान एवं विचारशील बनने के साथ निभाने के लिए हुंकार भरी, तन मन धन के साथ निभाने की प्रतिज्ञा ली।
अब खबर राजधानी जयपुर से। विशेष योग संयोगों के बीच भाद्रपद शुक्ल पक्ष अष्टमी को राधा रानी का प्राकट्योत्सव कृष्ण मंदिरों में सादगीपूर्ण तरीके से मनाया जा रहा है। कोरोना संक्रमण के चलते सभी कार्यक्रम मंदिर महंत और पुजारियों के सानिध्य में बिना भक्तों के आवाजाही के ही हो रहा है। फूल बांदरवाल गुब्बारों से सजे जगमोहन में राधा जन्म की बधाइयाँ गाई जा रही हैं। इससे पूर्व ठाकुर जी और राधा जी का जन्माभिषेक हुआ। अखंड सौभाग्य की कामना के लिए और सुख समृद्धि के लिए व्रत रखा गया। शहर आराध्य देव गोविंद देव जी की मंदिर में मुख्य कार्यक्रम हुआ। यहाँ राधा जी का जन्माभिषेक, विशेष पूजन, श्रृंगार आरती, बधाई गान और उच्छाल के आयोजन हुए। सुबह चार बजकर पैंतालीस मिनट से पाँच बजे तक तिथि पूजा के बाद प्रिया जी का पंचामृत से अभिषेक किया। इस दौरान छह पंडितों ने वेद पाठ किया। अभिषेक में 21 लीटर दूध, 11 किलो दही, 5 किलो बूरा, 1 किलो घी, 500 ग्राम शहद का उपयोग हुआ। ठाकुर जी और राधा जी को नवीन पीली पोशाक धारण कराई गई। सिर से नख तक विशेष अलंकार धारण कराए गए। फूलों से भी मनमोहक श्रृंगार किया गया। पंजीरी के लड्डू, मावे की बर्फी और पंजीरी का भोग लगाया गया। श्रृंगार आरती के बाद राधा रानी का धूमधाम से जन्मोत्सव मनाया गया। कोविड 19 के नियमों और सोशल डिस्टेंसिंग की पूर्ण तरह से पालना की गई। अब खबर झुंझुनू जिले से। कलेक्टर यूडी खान ने फैसला लेते हुए अब तय किया है कि बिना लक्षण वाले कोरोना मरीजों, जिसमें 60 साल से ज़्यादा उम्र के पॉजिटिव केस आदि शामिल है, उन्हें कोविड केयर सेंटर में लाकर इलाज कराने की बजाय अब उन्हें होम आइसोलेट करके इलाज किया जाएगा। सीएमएचओ डॉक्टर छोटेलाल गुज्जर ने बताया कि जिला कलेक्टर यूडी खान के साथ हुई बैठक के बाद यह फैसला लिया गया, जिसमें तय किया गया कि ऐसे 60 साल या इससे अधिक उम्र के बुजुर्ग जिनमें बिना कोई लक्षण के कोरोना संक्रमण पाया गया है और उन्हें कोई दूसरी किसी भी तरह की बीमारी नहीं है तो उन्हें होम आइसोलेट करके इलाज किया जाएगा। वहीं तीन माह या फिर इससे अधिक ज़्यादा समय की गर्भवती महिलाएँ, पाँच साल या फिर इससे छोटे उम्र के बच्चे, पाँच साल या फिर इससे छोटे उम्र के बच्चों के एकल माता-पिता बिना कोई लक्षण के कोरोना पॉजिटिव आते हैं तो उन्हें भी होम आइसोलेट करके इलाज किया जाएगा। इन केसों के इलाज की जिम्मेदारी संबंधित सीएचसी, पीएचसी में कार्यरत चिकित्सक के साथ-साथ ब्लॉक के सीएमएचओ की होगी। डॉक्टर गुज्जर ने बताया कि यह फैसला तुरंत प्रभाव से लागू भी कर दिया गया है। दरअसल यह गाइडलाइन भी आई हुई है, जिसे लेकर अब झुंझुनू जिले के लिए यह फैसला लिया गया है, लेकिन होम आइसोलेट केवल और केवल बिना लक्षण वाले पॉजिटिव केसों के लिए ही होगा और उनके घर पर होम आइसोलेट होने की व्यवस्था होनी चाहिए। इसकी इजाज़त संबंधित चिकित्सा अधिकारी के निरीक्षण के बाद की गई अनुशंसा पर खुद सीएमएचओ ही देंगे।
जयपुर में त्याग मूर्ति महर्षि दधीची की जयंती आज आयोजित की गई। श्री दधीच समाज जयपुर द्वारा महर्षि दधीची का पूजन और महाआरती आठ बजे से नौ बजे तक मंदिर में श्री ग्यारह रुद्र महादेव मंदिर बड़ी चौपड़ जयपुर पर आयोजित हुआ। कोरोना महामारी के चलते इस कार्यक्रम को दधीच समाज जयपुर के सभी लोग इस पूजन को अपने अपने घरों पर करने का निवेदन किया गया। इस अवसर पर दधीच समाज के गणमान्य लोग उपस्थित रहे। समस्त देशवासियों से महर्षि दधीची के सभी गुणों को अपने जीवन में अपनाने के लिए आग्रह किया गया। इस अवसर पर दधीच समाज जयपुर के समाज बंधु उपस्थित रहे और कार्यक्रम में कोविड 19 के नियमों और सोशल डिस्टेंसिंग की पालना की गई। स्टेट न्यूज़ बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DPK NEWS. नमस्कार।